साथियों, आप कैसे ठीक करेंगे कि किसी भैंस के थन से दूध की जगह अगर दही आने लग जाए, दूध की जगह चिथड़े आने लग जाए, फटा हुआ दूध बाहर नहीं निकल लग जाए, तो आप उसका कैसे ट्रीटमेंट करेंगे और इसका हमें मुझे एक जादू रिजल्ट मिला है। तो बने रहिए आप वीडियो के एंड तक और वीडियो आप पूरा ज़रूर देख ले। वो मैं आगे वो दवाई भी बताऊंगा जिसके कारण जो भैंस के थन से दूध से दही बनकर आ रहा है वह केवल तीन एम एल ऐसी दवा आप थन के अंदर डालेंगे जिससे पशु अगले बारह घंटे में ही उसी थन से वापस से फिर दूध आने लगेगा। तो यही इसमें चमत्कारी रिजल्ट मिलते हैं। तो आइए वीडियो को शुरू करते हैं। साथियों, यह कई पशुओं में देखने को मिलता है, लेकिन अगर हम यहाँ पर इसका अलग यूनिक तरीके से ट्रीटमेंट करते हैं तो हमें बहुत ही ज़्यादा फायदा मिलता है। अब मैं आपको दिखा देता हूँ। देखिए पशु मालिक है और यह पशु मालिक आपको दूध निकाल कर अब दिखा रहे हैं। ये देखिए भैंस का दूध आ रहा है, लेकिन दूध के साथ हमें ऐसा लग रहा है कि यहाँ पर दही आ रहा है। क्यों? क्योंकि दही कैसा रहता है, दही में दही आधा तो जमा हो रहता है और आधा छाछ के तर्ज रहता है, यानी खट्टा रहता है। यह भी कुछ ऐसा ही आ रहा है जैसा आप वीडियो में देख रहे हैं। यह देखिए इन पशु मालिक के हाथ पर चिथड़े जम गए, यानी दूध के लवटे जम गए, यूं बोल दूं सिंपल भाषा में, तो दूध जम के अंदर से आ रहा है। यह केवल प्रॉब्लम तीन थन में नहीं है, केवल एक थन में प्रॉब्लम है और हमें केवल यहाँ पर एक ही थन का ट्रीटमेंट करना है। तो ये देखिए पशु मालिक बार बार दूध निकाल कर आपको दिखा रहे हैं और यह इस पशु को पिछले तीन दिन से यह बीमारी है, इसको इंजेक्शन भी लग चुके हैं। हमारे यहाँ पर डॉक्टर साहब ने इसको इंजेक्शन भी लगा दिए, लेकिन इंजेक्शन से इसको कोई रिलीफ नहीं मिला। और हमने एक ऐसी यूनिक तरीके की बिना इंजेक्शन वाली दवा डाल दी, यानी हमने इसको इंजेक्शन लगाया नहीं तो फिर कैसे ठीक हुई। हमने कुछ यूनिक तरीका, कुछ यूनिक फंडा लगाया और हमने एक तीन एम एल ऐसी दवा तैयार करके पशु के थन में डाल दी, जिससे पशु का थन अगले बारह घंटे में वापस से चिथड़े आना बंद हो गए, दही आना बंद हो गया और पशु फिर से दूध देने लगा। हम कुछ फील्ड में जादुई ट्रीटमेंट करते हैं जिससे कि हमारा ट्रीटमेंट सबसे अलग हो, हमारा ट्रीटमेंट सबसे यूनिक हो, हमारा ट्रीटमेंट भी हमें अपनी फील्ड में सबसे अलग नाम दिलाता है और सबसे हमें यूनिक और अलग दिखाता है। क्योंकि हम अपने चेहरे से यूनिक नहीं हो सकते, हम अपने टैलेंट से और हम अपने काम से यूनिक होते हैं। यह देखिए पशु मालिक के हाथ पे जैसे चितड़े आप देख रहे हैं। अब जब ऐसा अगर आपको कहीं फील्ड में केस देखने को मिले, या तो पशु के एक थन से आए चितड़े या चाहे दो थन से आए, कितने भी थन से अगर चितड़े आते हो तो आप वहाँ पर क्या करें, आप वहाँ पर ट्रीटमेंट में, अब मैं इसका ट्रीटमेंट बता दूं।
क्योंकि ट्रीटमेंट ही इसकी काया पलटेगा। हमने यहाँ पर इंजेक्शन नहीं लगाए, केवल ट्रीटमेंट में हमने इसको वन एम एल डेक्सामेथासोन यानी जो फाइव एम एल का कॉर्टिसोन इंजेक्शन आता है डेक्सामेथासोन हमने वन एम एल लिया है और वन एम एल डेक्सामेथासोन लेकर हमने यहाँ पर टू एम एल स्ट्रेप्टोपेनिसिलिन लिया है। अब आप बोलेंगे कि टू एम एल स्ट्रेप्टोपेनिसिलिन कैसे लिया है, तो हमने ढाई ग्राम स्ट्रेप्टोपेनिसिलिन लिया था, उसको टेन एम एल डिस्टिल वाटर में डिजोल्व करके अच्छे से मिक्स करके उसमें से हमने दो एम एल सीरीज में निकाल लिया। वह दो एम एल हमने सीरीज में निकाल लिया और उस दो एम एल में हमने वन एम एल डेक्सामेथासोन मिला दिया। अब हमने यह मिलाकर पशु के थन में डायरेक्टली चढ़ाए, सुई लगा के हमें पशु के थन में नहीं चढ़ाना है। जैसा आप वीडियो में देख रहे हैं कि मैंने इसके टीट के वहां पर जो सिरिंज है उस सिरिंज की नोक को थन के बॉटम में, यानी जो थन जहां से दूध निकलता है वहां पर उस सिरिंज को टच करके मैंने इधर से डायरेक्टली पुश कर दिया। पुश करते ही वह इंजेक्शन की सारी दवा पशु के थन के अंदर चली गई और हमने इसका फिर ट्रीटमेंट कंप्लीट कर दिया। यही ट्रीटमेंट है। आप डीसीआर को, आप ढाई ग्राम डीसीआर लेते हैं तो उसमें आप टेन एम एल में डिस्टिल वाटर में डिजोल्व करके अच्छे से मिक्स करके उसमें से दो एम एल निकाल लें। अगर दवा बचती है तो आप किसी अन्य पशु को वह दवा लगा सकते हैं, यानी स्ट्रेप्टोपेनिसिलिन अन्य दूसरे पशु को लगा सकते हैं। इस पशु को लगाने की कहीं कोई किसी प्रकार की जरूरत ही नहीं है। लेकिन ध्यान रहे कि आप ऐसा नहीं कि सिरिंज में नीडल लगा के पशु के थन में चढ़ा दे, ऐसा नहीं करना है। केवल आपको सिरिंज लेना है और सिरिंज में भर के आप सिरिंज को पशु के जो टीट रहता है जहाँ से जिस छेद में से दूध निकलता है उस छेद पे सिरिंज टच करके इधर से पुश कर देंगे तो वह सारी दवा पशु के थन के अंदर चली जाएगी और पशु का थन फिर से पशु के थन से दूध आना चालू हो जाएगा और पशु एकदम से ठीक हो जाएगा। यह आप एक ही बार करें, एक बार में ठीक हो जाता है। अगर एक बार में आपको रिजल्ट ना मिले तो आप इसको दो दिन तक कर सकते हैं। वीडियो अच्छी लगी हो तो एक लाइक जरूर कर देना और चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब भी जरूर कर लेना, क्योंकि पशुपालन से जुड़ी और पशुओं की चिकित्सा हमारे इस चैनल पर आपको हमेशा हमेशा के लिए मिलती रहेगी। तो मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।